हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel eteacher में। दोस्तों आज मैं आपके लिए एक वीडियो लेकर आया हूं जिसमें बताऊंगा कि कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कैसे करें, कैसे हम 90 95% लाएं और सक्सेस हो। तो अंत तक बने रहिएगा हमारे इस वीडियो में, पूरा देखिए वीडियो। वीडियो में मैं आपको टिप्स बताऊंगा कि कैसे हमें किस तरह से मैनेजमेंट करना है ताकि हम सक्सेस हो। जो बच्चे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए इस वीडियो उपयोगी होने वाला है। इस वीडियो में आपको सारी जानकारी दी जाएगी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको आगे के अपडेट मिलते रहें। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जो हमारा पॉइंट है वो आता है सिलेबस। तो दोस्तों सबसे पहले अगर आप किसी भी कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो सबसे ज़रूरी है उसका सिलेबस। आप कंप्लीट उसका सिलेबस तैयार कीजिए, उसके अंदर क्या-क्या टॉपिक्स हैं, चाहे जीके हो, मैथ्स हो, इंग्लिश हो, हिंदी हो, जो सिलेबस के अनुसार जो जो टॉपिक्स है उनको क्लियर करें। यानी कि आपका सिलेबस क्लियर होना जरूरी। कई बार हम क्या करते हैं कि सही से तैयारी भी नहीं करते, सिलेबस हमें पता भी नहीं होता है कि क्या करना है, कैसे करना है, और हम बिना तैयारी ऐसे ही बिना सिलेबस के ही हम तैयारी में जुड़ जाते हैं। लेकिन हमें सबसे ज़रूरी पॉइंट यही है कि हमें सिलेबस का पता होना चाहिए, इसलिए ऑथेंटिक सिलेबस लेके रखना चाहिए। सक्सेस की पहली पॉइंट यही है कि हम सिलेबस कंप्लीटली हमें पता होना चाहिए। तो अब हम बात करते हैं अगला पॉइंट। अगला पॉइंट है हमारे पास है किताबें। अब हम बुक्स कौन सी लाएं, क्योंकि मार्केट के अंदर कई तरह की बुक्स अवेलेबल होती है, इसलिए आप ऑथेंटिक ऑथर की बुक लाएं या एनसीईआरटी की बुक अपने पास रखें, उनसे पढ़ें, ताकि जिससे क्या है आपका सटीक उत्तर रहे। इसके अलावा ऐसी कुछ गाइडें मार्केट के अंदर आती है, वो किताबें हमारे पास होनी चाहिए। तीन चार तरह की गाइड रखें और सबसे ऑथेंटिक गाइड रखें। एनसीईआरटी की बुक्स जरूर पढ़ें। इन किताबों के अंदर पूरा सिलेबस रहता है, पूरा सिलेबस जो जो टॉपिक्स होते हैं उनके क्लियर रहते हैं। जीके वगैरह है, हिंदी है, इंग्लिश, मैथ, मेंटल एबिलिटी है, हर तरह की किताबें मार्केट के अंदर अवेलेबल होती है। और इन किताबों का अच्छे से अध्ययन करें, गहन अध्ययन करें, बार बार प्रैक्टिस करें, तो आप सफ-, सफल जरूर होंगे। आगे टॉपिक आता है तीसरा हमारा, पढ़ने का तरीका। तो दोस्तों अगर सक्सेसफुल होना है आपको कंपटीशन एग्जाम के अंदर, तो मैं आपको तीसरा पॉइंट बताना चाह रहा हूँ, पढ़ने का तरीका। देखो दोस्तों अलग-अलग तरीका होता है, हर, अ, व्यक्ति का अलग तरीके से पढ़ता है, उनका टेक्निक अलग होती है। तो इस टेक्निक के बारे में यही कहूंगा कि आप ज़्यादा से ज़्यादा क्या करें कि किताब को अंदर से पढ़े, डीपली पढ़े, ज़्यादा से ज़्यादा शॉर्ट कट तरीका ना अपनाएं, यानी शॉर्ट क्वेश्चन ना पढ़े, शॉर्ट आंसर क्वेश्चन ना पढ़े, डीपली अंदर से जि-, जितना भी पूरा मैटर होता है किसी भी विषय का, या जीके जैसे टॉपिक है, हिंदी है, उनका अच्छे से अध्ययन करें, गहन अध्ययन करें, विस्तृत अध्ययन करें, तब आप जरूर सफल होंगे। ये एक सफलता की राज है। आज तक जितने भी सफल लोग हुए हैं उनका तरीका यही होता है। अगला टॉपिक है हमारा नंबर फोर पे आता है, वो है समय, अब समय का टॉपिक वो सबसे इंपॉर्टेंट है सफल होने के लिए किसी भी कॉम्पिटिशन एग्जाम के लिए। तो समय का मैनेजमेंट होना जरूरी है, जैसे कि आप कब उठते हैं, कब सोते हैं और कितने घंटे आपको पढ़ाई करनी है। तो पढ़ाई के लिए मैं, मैं रिकमेंडेड करूंगा कि आप कम से कम रोजाना चार या आठ घंटे की पढ़ाई करें। चार घंटे सुबह या चार घंटे शाम, ऐसे ऐसे अपना टाइम मैनेजमेंट कीजिए जिससे कि आपको पता चले कि सुबह मुझे ये पढ़ना है, दोपहर में ये पढ़ना है, शाम को ये पढ़ना है। कम से कम आप आठ घंटे रेगुलरली पढ़ाई करेंगे तो आपका सफल होना फिक्स है या तय है, हंड्रेड परसेंट आपको कोई भी रोक नहीं सकता। समय का मैनेजमेंट होना जरूरी है, तभी आप एक सफल कंपटीशन में उतरेंगे और सफलता आपके कदम चूमेगी। Thank you दोस्तों फॉर वॉचिंग।